मुझे इस प्रोफेशन में आ, मेरे ख्याल एक 22 साल हो चुके हैं और 22 साल में एक जो आ, अच्छा अनुभव मिला है वो है अलग-अलग न्यूज़ रूम्स में काम करने का। एक अखबार में भी काम किया, न्यूज़ एजेंसी में भी काम किया, उसके बाद अलग-अलग टेलीविज़न चैनल्स में अलग-अलग भूमिकाओं में, रिपोर्टर, ब्यूरो चीफ, उसके बाद एंकर, उसके बाद फिर आउटपुट चैनल हेड करने का एक मौका। और अब ये सारा एक्सपीरियंस लेकर के और अपने कुछ सहयोगियों के साथ एक न्यूज़ Media स्टार्टअप शुरू करने का। और मेरा आज जो पूरा ध्येय होगा पिछले अगले 10 मिनट में, वो सिर्फ और सिर्फ ये होगा कि अब हम लोगों को या किसी को भी एक बड़े Media संगठन की जरूरत नहीं है। There is a massive liberalization when it comes to news media. हम लोग ट्रूली, और आप यकीन नहीं मानेंगे अगर मैं इस शब्द का प्रयोग करूं, पत्रकारों के लिए ये एक स्वर्णिम काल है। हम लोगों के लिए इससे ज्यादा पॉजिटिव समय और कुछ नहीं हो सकता है। और अब मैं अगले कुछ मिनट जो हैं वो उसी पर फोकस करने के लिए करूंगा। देखिए, इतने सालों का जो अलग-अलग न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशंस का जो तजुर्बा रहा, वो तजुर्बा कुछ इस तरीके का था कि हर जगह अलग लोगों से उनके विचार जाने, आ, उनके बायसेस भी जाने। बायस होना कोई बुरी बात नहीं है। अगर आपको कोई भी आज आकर के ये बोले कि आप अनबायस्ड हो जाइए, बायस मत होइए, तो देखिए सीधी सी बात है, anyone who is saying that he is truly neutral या वो बिल्कुल अनबायस्ड हैं, वो झूठ बोल रहे हैं। वो इसलिए झूठ बोल रहे हैं because there is only one condition in which you will be truly neutral and biased. क्या कोई गेस करना चाहेगा वो क्या कंडीशन है? एनीवन? हम कब पूरी तरीके से न्यूट्रल हो जाते हैं? Thank you very much. जिस दिन हम मर जाते हैं, जिस दिन आपकी मृत्यु हो जाएगी, आप ट्रूली अनबायस्ड हो जाएंगे। और जब तक आप जिंदा हैं तब तक आप बायस्ड रहेंगे। हां, बस आपकी जिम्मेदारी ये होनी चाहिए कि आपका जो बायस है या ओपिनियन है, that should be based on absolute facts. Problem ये हो गई थी इन सारे न्यूज रूम्स में that the opinion became absolute.
और फिर आप रेट्रोफिट करते थे उन फैक्ट्स को। मैंने पहले ही मान लिया है कि ये मेरा सच है और अब मैं जा रहा हूं खोजने कि इसमें तथ्य कहां है, मेरे ओपिनियन को जस्टिफाई करने वाले तथ्य कहां हैं। तो जब ये सारी चीजें न्यूज रूम्स में होने लगी, और इसको मैं गलत नहीं मानता, जिसका जैसा ईमान, जो जिस तरीके से करना चाहता है वो there will be an audience for everything. ये इसलिए हुआ क्योंकि आ, पूरी तरीके से न्यूज मीडियम जो है वो ऑपरेट करता है ऑन द कॉन्सेप्ट ऑफ लोकप्रियता, on the concept of popularity. आप पॉपुलर होंगे तभी आपको लोग देखेंगे, लोग देखेंगे तो आप पॉपुलर होंगे, पॉपुलर होंगे तो लोगों की वजह से एडवर्टाइजर्स आएंगे, एडवर्टाइजर्स आएंगे, आप पैसा कमाएंगे, पैसा कमाएंगे, आप विस्तार करेंगे। यही मॉडल है ना। प्रॉब्लम ये हो गई कि लोकप्रियता चेस करते करते the casualty became the truth. अब आपका पूरा फोकस लोकप्रिय हो जाना है, और इसमें एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह होती है कि जरूरी नहीं है कि वो हर लोकप्रिय बात जो है वो सच हो। आप सच बोल रहे हैं, सच कहीं ना कहीं लोकप्रिय हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। It's a risk that you have to take. और यही बेसिक्स हैं जर्नलिज्म के। जरूरी नहीं है कि आप हर समय लोकप्रिय बात करें। और इसी वजह से बहुत सारे न्यूज ऑर्गेनाइजेशंस जहां पर मेरा तजुर्बा है, ये this is my own understanding, I can be wrong also, I can be challenged on these facts also. मेरा यह मानना था कि उस लोकप्रियता के पीछे सच एक कैजुअलिटी बनी, और जब वो कैजुअलिटी बनी तो बहुत सारे ऐसे मेरे पत्रकार मित्र हैं, बहुत सारे साथी हैं जो कि फील्ड में साथ में मिले हैं, वो ये चीज जानेंगे कि जो ट्रू स्पिरिट में जर्नलिज्म करना चाहते हैं उनको एक दिल से एक आवाज आ जाती है, आज मजा नहीं आया, आज अच्छी नींद नहीं आ रही है। This has nothing to do with your इज्जत वर्सेस ईएमआई बैटल जो हम लोग लड़ते हैं ना अपनी नौकरियों में। और क्या है कि आज नौकरी के लिए चलो ये भी सह लें, वो भी सह लें, इस इकोसिस्टम की वो भी बात कर लें। इकोसिस्टम्स आपको क्या देते हैं? इकोसिस्टम्स आपको एक सेट व्यूअरशिप दे देते हैं, उसके लिए फिर आप उनके जैसी बात बोलने लगते हैं, और जितनी बार आप ऐसे करेंगे उतनी बार आप दूर जा रहे हैं। आप आजाद हैं, अगर आप जेन्युइनली उसमें विश्वास करते हैं तो आप आजाद हैं, आप करिए। हमने ये जो नया Media स्टार्टअप शुरू किया है, इसमें सिर्फ और सिर्फ एक मंत्रा के साथ ये शुरू किया है, और वो मंत्रा है, बात जो सही हो लोकप्रिय नहीं। Say what is right and not what is popular. अब जाहिर सी बात है एक सवाल उठेगा, और ये उठ भी रहा था जब हम शुरू कर रहे थे, चलें हीरो बनने, सच बात बोलेंगे, सुनेगा कौन, कौन सा एडवर्टाइजर पैसा लगाएगा, कोई देखेगा ही नहीं सच, कोई सुनना नहीं चाहता। सो my point is, इन एवरी, और ये मेरा 21-22 साल का जो तजुर्बा है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। और मैं क्यों कहता हूं कि अब ये एकदम स्वर्णिम काल है, भयंकर लिबरलाइजेशन है जर्नलिज्म के मीडियम में, और आप कर सकते हैं। जब बहुत सारे जर्नलिस्ट और Media houses in ecosystem driven catchment areas को कैप्चर करने में लग गए, ये पॉलिटिकल हो सकते हैं, इकोनॉमिक हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, तो आपने अपनी ऑडियंस को रिड्यूस किया। आप में से कितने लोग हैं जो कि ऐसे लोगों से मिले हैं जो ये कहते हैं हमने तो न्यूज देखना ही छोड़ दिया? Thank you sir, you, you prove my point. ये वो लोग हैं जो कि ओपिनियनेटेड हैं, ये मरे नहीं हैं, इनका भी एक मत है। लेकिन जब 100 लोगों के ऑडियंस में होता क्या है ना कि, आ, लोग कुछ शोर ज्यादा मचाते हैं, तो दो तरीके के लोग शोर मचा रहे हैं, उसमें 98 लोग चुपचाप बैठे हुए हैं। ये वो चुपचाप लोग हैं जो कि सच सुनना चाहते हैं, भले ही वो लोकप्रिय हो या ना हो। और क्योंकि ये किसी इकोसिस्टम में नहीं आते तो इनको नजरअंदाज कर दिया जाता है। आप इकोसिस्टम की तरफ चले गए क्योंकि आपको ये लग रहा है यहां से मुझे लोकप्रियता मिल जाएगी। और इस साइलेंट मेजॉरिटी का क्या, ये साइलेंट मेजॉरिटी कहां जाएगी? मैं आपको बस ये बताना चाहता हूं, हमारा जो एक्सपीरियंस रहा है The Red Mike में, साढ़े तीन महीने में, and I don't boast of, आपने यहां नोटिस किया होगा मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूं, किसी संस्थान का नाम नहीं ले रहा हूं, किसी की बुराई नहीं कर रहा हूं, क्योंकि जरूरत ही नहीं है, बिल्कुल जरूरत नहीं है। I am really really grateful to the big, big media houses of this country for the way they have behaved themselves, that they have created an entrepreneur out of a person who would have never thought of doing this. हम इतने महफूज महसूस कर रहे थे अपने आप को। I was so ensconced in the comfort of a job. घबराहट होती है ना कि हम एंटरप्रेन्योर कैसे बने, वो कैसे कर लें, ये हम तो, we are journalists, how can we be entrepreneurs? Thank you to these media houses that now they are creating an opportunity, and thanks to technology अब हम कर सकते हैं। और ये जो साइलेंट मेजॉरिटी है, इसका जो सबसे बड़ा प्रूफ है, you know, living shining example, वो है The Red Mike, where we say what is right and not what is popular, that in 3.5 months, I have an audience base, a subscription base of five and a half lakh, uh, uh, sorry, five, भगवान ने चाहा 1 million भी हो जाएगा, 5 lakh subscribers and millions of views. और ये कोई किसी इकोसिस्टम के लोग नहीं है, क्योंकि मैं देखता हूं उसमें बहुत सारे कमेंट्स जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन कहां से आ रहा है। और अगर आ भी रहा है, अगर किसी कैचमेंट एरिया से आ भी रहा है, तो क्योंकि आप सच बोलेंगे तो उनको निराशा भी होगी। लेकिन धीरे-धीरे करते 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 आप उस साइलेंट मेजॉरिटी को अट्रैक्ट करेंगे एक बार फिर से, जो किसी ना किसी कारण की वजह से मजबूर हो गई थी ये बोलने के लिए कि मैं तो न्यूज ही नहीं देखता, या मैं न्यूज ही नहीं देखती, या मैं तो कुछ और ही देखता हूं या देखती हूं। ऐसा नहीं है कि इन लोगों को भूख नहीं है, ऐसा नहीं है कि ये लोग बेरोजगारी की खबर नहीं सुनना चाहते। इसी, इसी डिजिटल प्लेटफॉर्म में बेरोजगारी सीरीज चलती है जिसके लाखों views होते हैं। प्रॉब्लम यह है कि न्यूज रूम्स में जब यह बोलना शुरू कर दिया जाता है कि ये तो बोरिंग सब्जेक्ट है, कोई देखेगा नहीं। दरअसल खबर बोरिंग नहीं है, आपका बताने का तरीका बोरिंग है, आपका बात करने का तरीका बोरिंग है, क्योंकि आप लोकप्रियता के पीछे भाग रहे हैं। आपके इकोसिस्टम्स उसको अप्रिशिएट नहीं करते, तो आपको लगता है यही जनता है। ये जनता नहीं है। और मेरा यह कहना है, an appeal to all those advertisers who may be here, all those people who जो सोच रहे हैं कि टेलीविजन पर जो डिबेट्स होती थी ना पहले, आज वो उस तरीके का तेज क्यों नहीं है उसमें, उस तरीके के views क्यों नहीं है? क्योंकि हर फॉर्मूले का एक लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स होता है। हर फॉर्मूला एक टाइम तक चलता है और जब आप उसको ओवर एक्सप्लॉइट कर देंगे खत्म हो जाएगा। आज अगर आपको एक अच्छा एडवर्टाइजर अगर एक बिजनेस अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहा है तो वो इसी में है। और ये एक ऐसी अमर चीज है जो कि कभी नहीं जा सकती, बिकॉज जब जब लोकप्रियता की होड़ होगी तब तब सच के लिए एक अंदर से एक जज्बात जगेंगे लोगों की, सच तो जाने कि क्या हो रहा है। तो समय अब है, द टाइम इज नाउ। इस स्वर्णिम काल में catch people like us, catch many who are like me very early on. We are available, हम आपके सामने उपलब्ध हैं। Invest in people who say what is right and not what is popular. Thank you very much.